दोस्तों नमस्कार मैं राजिश्वर्मा और आप देख रहे हैं आपका अपना पसंदिदर राजिश्वर्मा यूटूब चैनल दोस्तों आज की इस वीडियो में हम गाइड करेंगे कि एसी की जो सबसे ज्यादा कॉमन प्रोब्लम सबके एसी में आती है जस्ट इमेजिंग करिए कि आपकी जो एसी है बैट के ऊपर लगा है और जैसे ही आपको नींद लगने वाली हो और उसी समय एसी से टपाटप टपाटप पानी जो गिरने लगी तो काफी टेंशन काफी घुसा आ जाती है या एसी जो करती है तो दूस्तों इस कंडिशन में हमें इसको ठीक करने लिए टेक्निशन की जवरत होती है तो मैं आज की इस वीडियो में बहुत सिंपल और सब्सक्राइब करता हूं हो सकती है इसी तरह से अगर आप फॉलो करें तो आपकी जो एसी से पानी जो गिर रही है उसको बह ज़िसे गांपनी अपटाई को आपने अपटे क्या करनी है तो देख़े ऐसी ऑपर डिवाल लगी होती है इसकी 105 और यूख नहीं गया है लिए इसी जगों से पानी डब टपकने लगती है और इसमें आपको क्या करना है बहुत और तरीका तो क्या करेंगे घर पर जो इंडेक्शन्स या कोई भी बिजली की उपकरण होती है उसमें इस तरीके से पतली से वह बहुत अच्छा काम कर लेती है तो यहां पर कि तुकड़ा है उसे लेनी हैं और आप क्या करेंगे जुक इक्जामपल यह हमारी एसी है इसे हम एक्जामपल लुक्ष में तो दिवाल की पीछे जो एसे की ड्रेनेज पायप जो निकली होती है तो यहां पर हम आपको दिखाते हैं एक्जामपल इस तरीके से यह पानी की पाइप ड्रेनेग बाहर निकली होती है तो इसमें आपको यह घर में जो छोटी-छोटी उकरन जो होती है मिक्षी या इंडेक्शन या आइडेंस इस तरी के से कुछ केबल होती है बिल्कुल नॉर्मल और बिल्कुल पदली सी जो केबल होती है यह बहुत को तो यह बिल्कुल इसको इस तरह से अंदर डालेंगे तो के बल्ला इसके जो पाइप निकली हुई है वहां जो जो एसी में कचरे अटक जाने की कारएं पानी जो अंदर गिर रही थी उस प्रोब्लम को बहुंच सिंपल और सरल तरीके से सौल कर सकते हैं तो आसा करता हूं कि मेरी इस वीडियो से आपकी जरूर हैल्प हुई होगी और आप अपनी एसी की वाटर लिकेज पानी गिरने वाल करें के साथ हमारे इस वीडियो को देखने के लिए आपका प्रेम पूर्वक दिल से बहुत बहुत धन्यावाद कि पूरे को कि कि